डियर, आप सभी का पुनः इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर स्वागत है। आज हम पुनः QUANTUM MECHANICS की एक नई क्लास लेकर आए हैं, पार्ट नंबर 35। जैसा कि आपको पता है, मैंने आपको पहले भी बताया कि 24 पार्ट से अभी तक कंटिन्यू आपके सारे ऑपरेटर चल रहे हैं। ऑपरेटर यानी संकारक। उसके अपने अलग अलग पार्ट देखे, Eigen's value, Huygens function, Ehrenfest theorem, सारे अलग अलग चीज़ें देखी। और इससे पहले वाले पार्ट में अपन ने देखा कि अगर एक कोणीय संवेग और उसके साथ स्थिति हो तो अपन इसकी वैल्यू कितनी होती है, अपन ने निकाली थी कि एल एक्स के साथ वही आ जाए तो अपन ने निकाला था आयोटा एच क्रॉस, क्या होता है आपके पास, आयोटा एच क्रॉस जेड, ये इससे पहले वाली पार्ट। या अगर ऐसे भी हो उल्टा आपके पास वही एल एक्स, क्योंकि आपको पता है वही के बाद क्या आना चाहिए, जेड आना चाहिए, तो इसका मान उल्टा हो रहा है minus iota H cross Z, ये देखा था, ठीक है। आज अपन देखेंगे कि आज वाली क्लास में अगर दोनों कोणीय संवेग हो, एल एक्स और एल वाई, आज की क्लास में अपन क्या देखेंगे, अगर दोनों कोणीय संवेग हो एक साथ तो उनकी वैल्यू क्या होती है। आपको पता है इसको अपन कैसे लिख सकते हैं, L X L Y minus L Y L X. और आपको पता है इनके अपन मान निकाल रखे हैं, एल एक्स का मान कितना होता है कोने से माइनस आयोटा एच क्रॉस, इसका जस्ट आगे वाला Y dot del upon del Z minus Z dot del upon del Y. इसी प्रकार अपन ने एल वाई का भी मान निकाल रखा और अपन एल जेड का भी मान निकाल रहे। तो चलो आइए आज अपना क्वेश्चन हो जाएगा, उसको सोल्व करते हैं अपन कि आज का अपना क्वेश्चन हो जाएगा क्रम विनिमय संबंध। क्वेश्चन है अपना क्रम विनिमय संबंध, क्रम विनिमय संबंध क्या संबंध है कि क्रम विनिमय संबंध एल एक्स एल वाई बराबर, एक मिनट थोड़ी ये दिक्कत आ रही है, एल एक्स एल वाई बराबर iota H cross L Z, ये मान होता नहीं होता अपने को देखना है ना। एल एक्स एल वाई बराबर iota H cross L Z को सिद्ध कीजिए, ठीक। चलो आइए वैल्यू होती नहीं होती अपने को देखना है। जैसा कि अपने को पता है, इन सभी के अपने को मान पता है, तो अपन क्या करेंगे कि we know that solution कि एल एक्स एल वाई को अपन कैसे लिख सकते हैं, आपको पता है कि एक बार तो अपन लिखेंगे एल एक्स एल वाई, ठीक है, और एक बार अपन क्या लिखेंगे minus L Y L X, equation number first. अब मैं क्या करता हूँ, इनको अलग अलग सोल्व कर देता हूँ। सबसे पहले मैं एल एक्स एल वाई को सोल्व करता हूँ, फिर इसके बाद एल वाई एल एक्स को सोल्व करूंगा और उसका मान अपन सीधा इसमें करेंगे, क्योंकि अपन एक साथ चलाएंगे तो बहुत बड़ा चल जाएगा। ध्यान रखिएगा काफ़ी लंबा चलेगा टॉपिक आपका, इसलिए बोर्ड को अपने को बार बार मिटाना पड़ेगा, इसलिए पूरा आपको सीक्वेंस वाइज क्या करना है, इसके नोट्स बनाने हैं। तो सबसे पहले अपन इसको सोल्व करते हैं। तो आपको पता है L X L Y, L X का मान कितना होता है, मान रखेंगे अपन, इसका मान होता है minus iota H cross Y dot del upon del Z minus Z dot del upon del Y. ये होता है एल एक्स का मान कि ठीक है, ये रख दिया। अब इसके साथ इंटू में एल वाई है तो इंटू करके अपन लिखेंगे वापस वही कि minus iota h cross L Y का मान है ना, एल वाई का मान कितना हो जाएगा, एल वाई का मान है जस्ट उल्टा इसका वही है तो जस्ट आगे Z dot del upon del x, suppose में छोटा वाला है ना, Z dot del upon del x minus x dot del upon del Z, ठीक है, ये अपने मान रख दिया। उम्मीद करूंगा आपको वैल्यू अच्छे से समझ में आई हो। Z dot del upon del x minus x dot del upon del Z. अब आप यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, इसको आप बड़ा कर लीजिए, हाँ इस वाली वैल्यू को आप ध्यान से देखिएगा कि अपने पास क्या हो रहा है, ये वाला मान माइनस आयोटा एच क्रॉस और माइनस आयोटा एच क्रॉस, ठीक है, तो आयोटा आयोटा स्क्वायर कितना हो जाएगा आपको पता, माइनस, ये एक बार ये माइनस और ये माइनस कट जाएगा। चलो इसको अपन लिखते हैं कि एल एक्स एल वाई बराबर iota h cross iota h cross, ये माइनस माइनस कट गया तो अपने पास हो गया iota square h cross square, ठीक है। अंदर मैं इसको मल्टीप्लाई करता हूँ, आपको जैसा कि पता है इस मान को पहले मैं इसके साथ मल्टीप्लाई करूंगा, जैसा आप करते हो ना ब्रैकेट सोल्व, फिर इस मान को अपन इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे। इसी प्रकार फिर ये मान है इसको अपन इसके साथ करेंगे, फिर इस मान को इसके साथ करेंगे। तो चलो आइए, सबसे पहले अपने पास हो जाएगा y dot del upon del z, ये ऑपरेटर किसके साथ लगेगा, z dot del upon del x, ठीक है। ध्यान से देखिएगा, कोई भी दिक्कत नहीं आनी चाहिए क्योंकि मैं सारी चीज़ें आपके खोल के लिख रहा हूँ। अगले स्टेप में वापस ये इससे मल्टीप्लाई होगा, ये प्लस का है और ये किसका है, माइनस का है, तो आपके पास हो जाएगा plus minus y dot del upon del z और इसके साथ क्या हो जाएगा x dot del upon del z, okay. अब अपन इसको इससे करेंगे, इसके आगे माइनस है, इसके आगे प्लस यानी माइनस हो जाएगा, तो माइनस पहले ये वाला मान z dot del upon del y और ब्रैकेट में क्या हो जाएगा कि z dot del upon del x, okay. फिर इस वाले मान को अपन इससे मल्टीप्लाई करेंगे, ये भी माइनस है, यहाँ भी माइनस है और वहां भी माइनस है, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस। पहले अपन इसको लिखेंगे z dot del upon del y और इसको अपन मल्टीप्लाई कर रहे हैं किससे, x dot del upon del z. समझ में आ गया? ऐसे अपन ने ब्रैकेट खोला और इस ब्रैकेट खोल के अपन ने सारे पार्ट को मल्टीप्लाई कर लिया। अब आप आगे देखिएगा आइटा स्क्वायर वापस कितना हो जाता है माइनस, तो अपने पास वैल्यू हो जाएगी एल एक्स एल वाई बराबर माइनस एच क्रॉस स्क्वायर। अब यहाँ पर ऑपरेटर लगाना, आपको पता है डेल अपॉन डेल जेड इन दोनों के साथ लगेगा, बार बार अपन ऑपरेटर लगाते हैं तो एक बार तो आपका वही ऐसा का ऐसा ही, जेड भी ऐसा का ऐसा ही और जेड ऐसा कैसे इसका इसके साथ लगेगा क्योंकि दो पद है, एक बार ये ऐसा कैसे इसका होगा, फिर अगले स्टेप में ये ऐसा कैसे इसका होगा, ठीक है। तो अपने पास क्या हो जाएगा वाई जेड, अब आप लगाइए यहाँ से इसको करेंगे तो del square upon Del Z del x. ठीक, एक बार तो ये हो गया। अगले स्टेप में प्लस करके जेड ऐसा कैसे ही था, अब अपन डेल अपॉन डेल एक्स को ऐसा कैसे लिखेंगे, तो डेल अपॉन डेल एक्स को अपन ऐसा कैसे लिखेंगे, तो अपने पास कितना हो जाएगा del upon del Z, Z one हो जाता है, तो अपने पास क्या हो जाएगा y dot del upon del x, पता है ना, वही ऐसा कैसे ही डेल अपॉन डेल एक्स ऐसा कैसे ही, इसका अवकलन किया तो वन हो गया। अब आप आगे चलिए, वही स्टेप वापस माइनस वाई एक्स भी आपका ऐसा कैसे ही, इसको करेंगे तो अपन कितना हो जाएगा del square upon del Z square, ठीक है। फिर उसके बाद माइनस इसका करेंगे तो कितना हो जाएगा जीरो, जैसा कि आपको पता है एक्स के सापेक्ष करेंगे जीरो। फिर आप आगे चलिए कि माइनस जेड और जेड, जेड स्क्वायर हो गया आपके पास, और ये कितना हो जाएगा del square upon del Y del X, ठीक है। फिर आप वापस अगले स्टेप में माइनस ये जेड आपका ऐसा कैसे ही, ये आपका ऐसा कैसे ही, इधर डेल अपॉन डेल वाई इसका करेंगे कितना हो जाएगा जीरो। दो पद है, बार बार अपन इसका अवकलन करते जा रहे हैं। फिर वापस आप आगे चलिए तो अपने पास क्या हो जाएगा, वापस यहाँ से प्लस जेड और एक्स, जेड एक्स इसका करेंगे अपन तो del square upon del Y del Z plus अगले स्टेप में क्या हो जाएगा आपका जेड आपका ऐसे कैसे ही, भाई जेड आपका ऐसे कैसे ही, ठीक है, डेल अपॉन डेल जेड आपका ऐसे कैसे ही, ये हो गया ना। देखो एक बार अपने कर दिया, ये हो गया अपने पास। अगले स्टेप में आपका डेल अपॉन डेल जेड ऐसा कैसे ही, ये del upon del Y X का करेंगे तो कितना हो जाएगा आपका जीरो हो जाएगा, ठीक है। ये आपका पूरा कंप्लीट है। तो इस इक्वेशन को आप सीक्वेंस से जमा के लिख दीजिए। तो अपने पास क्या हो गया कि थोड़ा नीचे लिख देता हूँ ना मैं कि एल एक्स एल वाई बराबर माइनस एच क्रॉस स्क्वायर, इसको लिखिए आप Y Z dot del square upon del Z del X plus वापस ये मान Y dot del upon del X minus Y X dot del square upon del Z square, ये जीरो ये नहीं लिखना अपने को, minus Z square dot del square upon del Y del X और लास्ट वाला plus Z X dot del square upon del Y del Z. ये आपकी बन गई समीकरण नंबर दो। किसका मान सोल्व हो गया अपने पास, एल एक्स एल वाई का मान सोल्व हो गया। अब अपन करेंगे एल वाई एल एक्स। समझ में आ गया, ये पूरा कंप्लीट है, इसको मैं मिटाऊंगा नहीं क्योंकि अपन मान रखने के लिए काम आएगी। अब मैं ये बीच वाला मान मिटा रहा हूँ, ये आप लिख लीजिए, नोट्स आप अच्छे से बना लीजिए, फिर ये मिटाकर ये मान निकालते हैं अपन। तो चलो आइए आगे के इसी प्रकार वापस आगे, इसी प्रकार क्या निकालना अपने को एल वाई एल एक्स। इसी प्रकार एल वाई एल एक्स बराबर वही चीज, एल वाई का मान कि minus iota H cross Y हो रहा है, तो अपन कैसे लिखेंगे Z dot del upon del X, ठीक है, Z dot del upon del X minus X dot del upon del Z, फिर उसके बाद वापस इसका मान into minus iota H cross L X, तो Y dot del upon del Z minus Z dot del upon del Y, ठीक है। ये अपन ने मान रख दिए कि Y del upon del Z Y del upon del Z minus Z del upon del Y. अब आप आइए इसको सोल्यूशन करते हैं अपन, वापस वही चीज़ minus iota H cross minus iota H cross को आप बाहर निकालिए तो दोनों मल्टीप्लाई हो जाएगा, अपने पास क्या हो जाएगा एल वाई एल एक्स बराबर ये माइनस माइनस कट गया प्लस अपने पास हो गया iota square H cross square, ठीक है। मल्टीप्लाई करना है तो Z dot del upon del X, जेम वैसे वैसे ना ये मान इससे मल्टीप्लाई होगा तो अपने पास हो जाएगा Y dot del upon del Z, ठीक है। अगले स्टेप में minus X dot del upon del Z, ये मान आपका मल्टी नहीं सॉरी एक बार इसको पूरा करते हैं अपन वापस, ये Z del upon del X किससे मल्टीप्लाई होगा इससे, तो minus Z del upon del X आपका मल्टीप्लाई हो जाएगा Z dot del upon del Y, ठीक है। अब इसको इससे करेंगे तो minus X dot del upon del Z आपका मल्टीप्लाई हो जाएगा Y dot del upon del Z, ठीक है। ये मान इससे मल्टीप्लाई हो गया, माइनस माइनस आपका प्लस वापस X dot del upon del Z ये आपका मल्टीप्लाई हो जाएगा Z dot del upon del. देखिए बिल्कुल सिंपल है, क्वेश्चन को डरना नहीं है आपको बिल्कुल, क्योंकि एग्जाम में आपको पूछेंगे श्योर ऑपरेटर रिलेटेड, अपन सारी चीजें खोल कर लिख रहे हैं। एक बार स्टेप आपको समझ में आ गई तो इसके अपन तीन पार्ट कर सकते हैं, एल वाई एल जेड या एल जेड एल एक्स, आप ऐसे निकाल सकते हो, ठीक है। तो यस, अब आप आगे देखिए अपने पास क्या हो जाएगा, एल वाई एल एक्स बराबर, जैसा कि आपको पता है iota square H cross square, ये पूरा आयोटा स्क्वायर माइनस, तो माइनस एच क्रॉस स्क्वायर अपने पास कितना हो जाएगा। अब मैं जीरो वाला नहीं लिखूंगा, सीधा अगले वाला मान ही लिखूंगा, ऐसे ध्यान रखिएगा आप। तो जेड आपका ऐसा का ऐसा ही, वाई भी आपका ऐसा का ऐसा ही है, इसका इसके साथ करेंगे तो क्या हो जाएगा del square upon del X del Z, ठीक है। अगले स्टेप में वाई का करेंगे, ये ऐसा कैसे इधर देखिए डेल अपॉन डेल एक्स वही दिया हो जाएगा जीरो, इसको मैं नहीं लिख रहा हूं। आगे चलिए आप वापस माइनस जेड आपका ऐसे कैसे, ये जेड भी आपका ऐसा कैसे, तो डेल स्क्वायर, और इसका करेंगे तो अपने पास कितना हो जाएगा del square upon del X del Y, समझ में आ गया, del square upon del X del Y, ठीक है। फिर उसके बाद वापस ये ऐसा कैसे ही del upon del X Z, तो जीरो हो जाएगा, नहीं लिख रहे हैं। आगे चलिए आप माइनस एक्स वाई एक्स वाई ये होगा तो del square upon del Z square, is it clear. और अगले स्टेप में ये ऐसा कैसे ही del upon del Z Y करेंगे तो कितना हो जाएगा जीरो, नहीं लिख रहे अपन। वापस ये देखिए आप, तो अपने पास हो जाएगा प्लस एक्स जेड क्या हो जाएगा अपने पास del square upon del Y del Z plus अगले स्टेप में आपका एक्स ऐसा का ऐसे ही डेल अपॉन डेल वाई भी ऐसा का ऐसे ही और del upon del Z Z इसका वन हो गया तो इसका मतलब ये बच गया वन, आप चाहो तो लिख सकते हो X del upon del Y. ये आपकी बन गई समीकरण नंबर तीन, ठीक है। दो और तीन दोनों आ गई। तो अब अपन क्या करेंगे कि समीकरण दो व तीन का मान किसमें, समीकरण एक में रखने पर, ठीक है। दोनों सॉल्व कर लिए अपन, एल वाई एल एक्स हो गई, एल एक्स एल एल। अब ये दोनों मान में रखूंगा यहाँ पर समीकरण एक में, तो अब आपको पता है दोनों मान रखिए। अब दोनों मान में देखिए आप माइनस एच क्रॉस स्क्वायर और माइनस एच क्रॉस स्क्वायर आ रहा है, तो मैं इसको सीधा बाहर कॉमन ले लेता हूँ, ठीक है। तो अपने पास क्या हो जाएगी समीकरण, है ना, बार बार ऐसे बोर्ड मिटाना है फिर आपको करना है। मैं ये इसलिए नहीं मिटा रहा हूँ कि ये मान मेरे को याद नहीं है ना, तो एक बार मैं मान रख दूंगा फिर इनको मिटा दूंगा। ये मान थोड़ा मिट गया, ये जेड वाई डेल स्क्वायर और एच क्रॉस स्क्वायर, ठीक है। ये मान और ये मान इसमें एक बार अपन रख देते हैं, फिर इस मान को मिटा दूंगा। तो अपने पास समीकरण बन जाएगी एल एक्स एल वाई बराबर, देखिए दोनों में माइनस एच क्रॉस स्क्वायर है तो दोनों का मैं बाहर कॉमन ले लेता हूँ, ठीक है। फिर उसके बाद ये मान पहले वाला ये अपन सोल्व करते हैं, तो अपने पास क्या है Z Y dot del square upon del x del Z, ठीक है। फिर अगले स्टेप में minus Z square dot del square upon del x del y, okay. फिर उसके बाद और आपके पास minus x y dot del square upon del z square, sorry मान अपन ने ये वाला नहीं, पहले ये लिखना है एल एक्स एल वाई, मान थोड़ा उल्टा लिख लिया अपन, पहले ये वाला लिखना अपने को, है ना। तो पहले ये लिखेंगे अपन y z y z dot del square upon del z del x plus y dot del upon del x, ठीक है, minus y x dot del square upon del z square minus z square dot del square upon del y del x plus z x dot del square upon del y del z. एक तो ये मान हो गया, इस मान से अपने को माइनस करना है ये वाला मान, ठीक है। तो ये वाला मान अपन माइनस करेंगे तो minus Z Y dot del square upon, ये ना माइनस यहाँ पर दोनों मान रख रहे हैं ना, बड़ा मान है, आप चाहो तो हाँ ठीक है, minus Z Y dot del square upon del x del z minus Z square upon del square upon del x del y, ठीक है, minus x y dot del square upon del z square plus x z dot del square upon del y del z, मान रख दिया del square upon del y del z plus x dot del upon del y. अब आइए अपन ने सारे मान पुट कर दिए, अब इसको मिटा देते हैं अपन, स्पेस अब नहीं चाहिए अपने को।
यस, अब आप माइनस से अंदर मल्टीप्लाई कर लीजिए और इनको एक साथ लिख देते हैं अपन। तो अपने पास क्या हो जाएगा आगे कि एल एक्स एल वाई बराबर माइनस एच क्रॉस स्क्वायर जो बाहर चल रहा है उसको ऐसे कैसे चलने दीजिए, Y Z dot del square upon del Z del X plus Y dot del upon del X minus, पहले ऊपर को लिख रहा हूँ ना, minus Y X dot del square upon del Z square minus Z square dot del square upon del Y del X plus Z X dot del square upon del Y del Z. अब ये माइनस करके ये लिखते हैं अपन मान, है ना, तो माइनस, ये माइनस मल्टीप्लाई होगा तो minus Z Y dot del square upon del X del X Z. अब ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा आपका plus Z square dot del square upon del X del Y, ये माइनस माइनस वापस plus X Y dot del square upon del Z square, ये minus plus minus X Z dot del square upon del Y del Z और ये minus X dot del upon del Y. ये अपन ने सारे मान पुट कर दिए। अब जो करता वो काटिए, इधर देखिए वाई जेड, वाई जेड कहाँ दिख रहा है अपने को, ये रहा, दोनों मिल रहे, डेल जेड डेल एक्स, बस थोड़ा सा चेंज है, ये प्लस का ये माइनस का कट गया, ठीक है। फिर उसके बाद ये नहीं कटेगा, फिर ये देखिए आप वाई एक्स, वाई एक्स कहाँ पर है, वाई एक्स वाई एक्स ये रहा, दोनों सेम है, एक माइनस का एक प्लस का, ये भी कट गया, ठीक है। और आपका ये मान ये कट गया और ये मान इससे कट गया, तो फाइनली आपके पास क्या बच गया, अपने पास बच गया एल एक्स एल वाई बराबर माइनस एच क्रॉस स्क्वायर, यहाँ से तो बच गया आपके पास Y dot del upon del X और वहाँ से minus X dot del upon del Y, ठीक है, कि Y dot del upon del X, Y dot del upon del X minus X dot del upon del Y. अब अपने को इसमें लाना क्या है, अपने को इसके अंदर लाना है iota H cross L Z, L Z लाना, तो एल जेड का मान कितना होता है, एल जेड का मतलब यहाँ से स्टार्ट होता है, X del upon del Y minus Y del upon del, तो इसको अपन चेंज कर देंगे, ठीक है। अब ये पूरा सॉल्यूशन हो गया, अब अपन इसको मिटा रहे हैं ना, अपन इसको मिटा रहे हैं, अपने पास ये इक्वेशन आ गई, ये सारे मान कट गए, ठीक है। आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा क्योंकि अपन सारी लाइनें अच्छे से खोलकर क्लियर रूप से लिख रहे हैं, तो ये सारे मान कट गए, अपने पास ये इक्वेशन आ जाती है। अब आप आगे देखिए, अपने पास क्या हो जाएगा फाइनली, अपने पास हो जाएगा अब यस एल एक्स एल वाई बराबर यहाँ से इस माइनस को आप बाहर कॉमन ले लीजिए, माइनस माइनस क्या हो जाएगा, plus plus H cross square, इसको अपन पहले लिख देंगे x dot del upon del y minus y dot del upon del x. समझ में आ गया? Plus h cross square x y dot del upon del x minus, उल्टा कर दिया क्योंकि अपन ने माइनस बाहर कॉमन ले लिया, ठीक है। फिर अपन इसको मैं मल्टीप्लाई कर देता हूँ आयोटा स्क्वायर से। ध्यान से देखिएगा अपन इस मान को मैं किससे मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, आयोटा स्क्वायर से मैं ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर देता हूँ, ठीक है। जब आप आयोटा स्क्वायर से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करोगे तो अपने पास ये मान ऐसे हो जाएगा, कैसे कि आयोटा स्क्वायर बराबर माइनस वन, ये आयोटा स्क्वायर कितना हो जाएगा माइनस वन। एक बार अपन इसको वापस लिखते हैं, एल एक्स एल वाई बराबर इसको आगे ले आइए आप, iota square h cross square upon नीचे वाले का मान कितना हो जाएगा माइनस वन, ठीक है, x dot del upon del y minus y dot del upon del x. इसको सेट करना है ऐसे, इसलिए मैं ऐसे कर रहा हूँ, ठीक है। X dot del upon del y minus y dot del upon del x. अब मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, एक तो माइनस हो गया, एक आयोटा एच क्रॉस को अलग लिख लेता हूँ, एक आयोटा एच क्रॉस को अपन अलग लिख देते हैं, जैसा वो हो रहा है ना सेट, ठीक है। तो ये माइनस आपका आगे आ गया और ये माइनस आगे आने का मतलब इसके दो पार्ट कर देता हूँ मैं, तो अपने पास क्या हो गया एल एक्स एल वाई बराबर एक तो यहाँ से आयोटा एच क्रॉस अलग निकल गया, ठीक है, और एक अपन क्या करेंगे यहाँ से, यहाँ से आपका एक आयोटा एच क्रॉस बच गया, उस माइनस को इसके साथ कर लेंगे, तो minus iota h cross x dot del upon del y minus y dot del upon del x. समझ में आ गया लास्ट में क्या किया अपन ने, मतलब ये माइनस यहाँ हो गया, इस नीचे वाला आयोटा स्क्वायर का मान माइनस वन था, इस माइनस को अपन ने यहाँ एडजस्ट कर लिया, ठीक है। तो अब इस iota square h cross square को अपन ने दो पार्ट में डिवाइड कर लिया, एक आयोटा एच क्रॉस अपन ने आगे लिख दिया और एक आयोटा एच क्रॉस अपन ने पीछे लिख लिया, और इसी के साथ अपन माइनस ले रहे हैं क्योंकि अपने को मान निकालना है, ठीक है। इसी के साथ अपन माइनस ले लिया, तो minus iota h cross x del upon del y minus y del upon del x. अब ये पूरा मान किसका होता है आपको पता है ना, ये पूरा मान कोणीय संवेग का जेड घटक होता है। तो यहाँ से अपन लिख सकते हैं कि एल एक्स एल वाई बराबर iota h cross L Z, ये आपका प्रूफ हो गया, ठीक है। बहुत ही अच्छे क्वेश्चन है और अपन इनको बिल्कुल पॉइंट टू पॉइंट सारी चीज़ें अपन खोल कर कर रहे हैं, और देखिए इस प्रकार अपना पूरा क्वेश्चन कंप्लीट हो जाता है। तो उम्मीद करूंगा कि आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आई हो। तो एक बार आप वापस रिकॉल कर लीजिए कि अपन ने क्या किया, अपन ने किया कि अगर आपके पास दो कोणीय संवेग के घटक हो एल एक्स एल वाई, तो इसका मान कितना होगा iota h cross L Z, just जो एक बचा हुआ कोणीय संवेग का घटक वो हो जाएगा। और पूरा अपन ने सिस्टमेटिक तरीके से सोल्व किया और अपने पास ये चीज़ आ गई। तो अब मैं आपको बताऊंगा कि इसी प्रकार अपन दो चीज़ें और कर सकते हैं।
इसी प्रकार आप सीधा कर सकते हो कि ये जो मान आए ना आपके पास, तो अगर आपके पास ये होता, इसी प्रकार ये दो क्वेश्चन आपको करने ध्यान से रखिए। इसी प्रकार अगर L Y L Z sequence से चल रहा है ना, एल वाई एल जेड होता तो कितना हो जाता, iota H cross L X, समझ में आ गया, iota H cross L X. या एक आपके पास ये हो जाता एल जेड एल एक्स, तो क्या हो जाता iota H cross L Y. ये क्वेश्चन आपको करना है ना, iota H cross L Y. या अगर इस क्वेश्चन में ऐसे दे दूं आपको कि L Z L Y, Z के बाद आना तो क्या चाहिए, एक्स आना चाहिए, लेकिन वही आ रहा, तो इसका मान हो जाएगा minus iota H cross L X. ये सारे है ना अपन इसे सीक्वेंस के अनुसार, तो ये आपको तीनों क्वेश्चन सोल्व करना है। इसी प्रकार करके मैंने डायरेक्ट लिख लिया, पूरा का पूरा सॉल्यूशन ऐसे ही हो जाए आपको करना है और ये वाले मान निकालने हैं आपको, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना सा ही, उम्मीद करूंगा कि आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आई हो, ठीक है। तो आज का अपन क्वेश्चन करवा देता हूँ मैं आपको कि एक तो अपन ने कर लिया, ठीक है, एक क्वेश्चन तो अपन ने कर लिया, एक तो आपका यही क्वेश्चन हो गया, आपको समझना है क्रम विनिमय संबंध एल एक्स बराबर एल वाई बराबर आयोटा एच क्रॉस टू सिद्ध कीजिए, आपको क्वेश्चन वापस करना है। और आपका दूसरा क्वेश्चन हो जाएगा कि एल वाई एल जेड बराबर iota H cross L X, ये होगा आपका निकालना, ठीक है। और एक हो जाएगा आपका एल जेड एल एक्स बराबर iota H cross L Y, और एक आपका लास्ट हो जाएगा एल जेड एल वाई बराबर minus iota H cross L X. ये आपको चारों क्वेश्चन सोल्व करने हैं। एक तो मैंने करा दिया, वापस करोगे क्योंकि बार बार ये प्रैक्टिस मांगेगे तो आपको सारी चीज़ें दिमाग में आ जाएगी। आपको क्वेश्चन करना है एल वाई एल जेड बराबर iota H cross L X निकालना है, बिल्कुल ऐसा कैसे ही होगा। और अगर एल जेड एल एक्स हो तो क्या हो जाएगा iota H cross L Y, या एल जेड के बाद एक्स आना चाहिए लेकिन मैं यहाँ पर वही ले लिया तो मान कितना हो जाएगा minus iota H cross L X. ये आपको क्वेश्चन सॉल्व करने हैं और कोई भी दिक्कत हो तो आप मेरे को कमेंट्स कर सकते हो। अपना कीमती समय देने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।